नमस्कार साथियों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके YouTube channel homeopathy in easy way में। मित्रों, आज हम आपके लिए ऐसी मेडिसिन लेकर के आए हैं जिनके बिना हमको प्रैक्टिस करने के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं। ये मेडिसिन है Arsenicum album. आर्सेनिक एल्बम को आप जानते हैं कि कितनी प्रीशियस मेडिसिन है homeopathy में, कि जिसको हम रोज़ डे टू डे प्रैक्टिस में कई बार उपयोग करते हैं और बहुत ही मार्वलस रिजल्ट मिलते हैं अगर इसको इसके symptoms के अकॉर्डिंग प्रिस्क्राइब किया जाए तो। तो <clears throat> homeopathy में जब हम जनरल symptoms पे और उसके फिजिकल symptoms पे प्रिस्क्रिप्शन करते हैं और उसके मेंटल सिम्टम पर जब हम उस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करते हैं तो दोनों के रिजल्ट्स में ज़मीन आसमान का अंतर मिलता है। अगर मेंटल symptoms पर हम मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करते हैं तो हमको हंड्रेड परसेंट और बहुत तेज़ी से रिजल्ट्स मिलते हैं। इस इसीलिए हम आज आर्सेनिक एल्बम के मेंटल symptoms के बारे में जानने की कोशिश करेंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से पेशेंट हमारी क्लिनिक में आकर के अपने आप को प्रेजेंट करते हैं जो आर्सेनिक के पेशेंट्स होते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये मेडिसिन वही मेडिसिन है जो मुझको homeopathy में ले आई थी और जिसने मुझको homeopathy के प्रति विश्वास जगाया था। क्योंकि जब मैंने सी पी एम टी की तैयारी में कर रहा था तो जब मेरा एडमिशन बी एच एम एस में हुआ तो मैं केवल मैंने इसलिए एडमिशन ले लिया था कि एडमिशन ले करके और उसके बाद में मैं छोड़ के फिर से तैयारी करूँगा और फिर से जब तक एम बी बी एस में सिलेक्शन नहीं होता है तब तक मैं प्रयास करता रहूँगा। तो हमारे यहाँ पे जो है एक ग्रुप से मेडिसिन पढ़ाई जा रही थी, स्टार्टिंग में ही आर्सेनिक एल्बम पढ़ाई गई और उसको पढ़ने के बाद मैं घर पे गया तो घर पे मेरे यहाँ एक पड़ोस में एक छोटा बच्चा था जिसकी तबीयत ख़राब थी। वो बच्चे को जो है डायरिया और वोमिटिंग हो रही थी और जो हमारे जो हमारा गृह जनपद है फैज़ाबाद, वहाँ के सारे जो पीडियाट्रिशियंस हैं, दो तीन लोगों को दिखाया गया, लेकिन उसकी जो है वो कंडीशन बेटर नहीं हुई। वो हॉस्पिटलाइज भी था लेकिन फिर भी उनको जो है जो रिस्पांस मिलना चाहिए था वो नहीं मिला और बच्चा दिन ब दिन कमज़ोर होता जा रहा था। मैंने उस बच्चे में ये ऑब्जर्व किया कि वो बच्चा जो है बार बार हर दस मिनट पाँच मिनट पे पानी का गिलास लेता था, होंठ पे लगाता था, उसके बाद रख देता था, फिर लगाता था, फिर रख देता था। इसी सिम्टम को मैं देख करके और बहुत ज़्यादा रेस्टलेस था, बहुत ज़्यादा वो जो है बेचैन जैसा रहता था। वो अपनी सिस्टर के पास वो अक्सर रहता था, उसका देखभाल वही करती थी। तो वो अपनी सिस्टर को हर बात पे जो है उसको मारता था, पीटता था, फिर उसके बाद गोदी में लेने के लिए कहता था, फिर उसके बाद उतारने के लिए बोलता था, फिर जो है कभी इधर कभी उधर कभी इस कंधे पे, फिर उसको काट लेता था। उसके बाद जो है अपनी वो पेट में डिस्कम्फर्ट होता होगा तो अपनी पैंट को वो निकालने के लिए बोलता था, जब निकाल देती थी तो फिर मारता था, फिर पहनाने के लिए बोलता था। इस तरीके से मतलब वो मुझको दिखा, मुझको पता नहीं क्या मतलब समझ में आया।
केवल उस समय तो मैंने केवल थर्स्ट पर ऑनेस्टली बता रहा हूँ, उसकी थर्स्ट देख करके मैंने उसको आर्सेनिक एल्बम जो है ले जा कर के दिया और आर्सेनिक एल्बम देने के आ, मतलब सेम डे से उसकी जो डायरिया की और वोमिटिंग की जो फ्रिक्वेंसी थी वो कम हो गई और विद इन अ वीक वो बच्चा बिल्कुल नॉर्मल हो गया और बिल्कुल ठीक हो गया। तो वहाँ से मुझको लगा कि नहीं, अगर इस पैथी का मैंने मैंने अभी जो है, अभी मैंने इसका अध्ययन शुरू किया, अभी मैं फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हूँ और अभी से इतना बढ़िया अगर ये रिजल्ट मैं दे सकता हूँ तो आगे मैं इसमें और बेहतर कर सकता हूँ। इसी को सोच करके मैंने फिर अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू किया और homeopathy को तब से लेकर के आज तक मैं एक वर्शिप के तरीके से लेता हूँ, इसको पूजा के तरीके से, और लगातार इसमें लगा हुआ हूँ। एक नई नई किताबें पढ़ना, नए नए जो है शोध करना और पेशेंट्स पर इसका उपयोग करना। और रियली बता रहा हूँ कि बहुत मज़ा आता है, बहुत अच्छा लगता है जब पेशेंट जो है हमारा ठीक हो करके और हमसे हमसे बताता है कि अब हम बिल्कुल ठीक हो गए, बहुत जगह से इलाज कराया नहीं आराम मिल रहा था, जब से आपसे इलाज हुआ या homeopathy से इलाज हुआ तब से मुझको ये बीमारी हमारी दूर हो गई। तो ये एक छोटा सा केस था। उस समय मैंने क्या देखा था उसमें अभी मैं इस पर डिस्कस करूँगा। और उस समय मैंने केवल थर्स्ट देखा था, लेकिन उसके साथ में जो चीज़ें आज मैं उसको याद करता हूँ उस केस को, तो मुझको उसमें जो सबसे प्रोमिनेंट फीचर था जो मैं उस समय नहीं देख पाया था, लेकिन बाई लक वो मेडिसिन उसको प्रिस्क्राइब हो गई थी, उसका फास्टिडियसनेस था, उसका रेस्टलेसनेस था और उसकी जो थर्स्ट थी जो जनरल सिम्टम पे थी, ये तीन चार सिम्टम जो है उसमें खुलकर सामने आए आए थे। अब हम बात करेंगे कि हूँ कि आर्सेनिक एल्बम को डिफरेंट राइटर्स ने किस तरीके से लिखा हुआ है। आर्सेनिक एल्बम चाहे आप जिस बुक से पढ़ेंगे उसमें रेस्टलेसनेस, प्रोस्टेशन, फास्टिडियसनेस और एंजाइटी, एंग्विश, ये कुछ शब्द जो है बहुत मार्क लिखे हुए हैं। सबसे पहले डॉक्टर फाटक सर की जो बुक है उसमें उन्होंने लिखा हुआ है इसके मेंटल symptoms के बारे में, over sensitiveness, anxious, fastidious, fault finding finding anguish, despair of recovery, exacting, agonizing, fear of death, her desire exceeds her needs, restless, changes place constantly, wants to go from one bed to another bed. इस तरीके से जो है जो जो वर्ड्स हैं जिस जो इस मेडिसिन को डिस्क्राइब करते हैं उन वर्ड्स को हम अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे और रिपर्टरी में कौन-कौन सी rubrics इसको एक्सप्लेन कर रही हैं उसको समझने का प्रयास करेंगे और फिर इस मेडिसिन को खोलने का प्रयास करेंगे, बताएंगे कि किस तरीके से ये मेडिसिन अपने आप को आपकी क्लिनिक में रिप्रेजेंट करती है। तो इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो वर्ड है, जो की है इस आर्सेनिक का जो कोर है जिसके चारों तरफ ये मेडिसिन रिवॉल्व करती है और जिसके बिना ये मेडिसिन जो है प्रिस्क्राइब नहीं की जा सकती, वो है इसका फास्टीडियसनेस। फास्टीडियस का मतलब हम लोगों ने जब अपने जो है स्टूडेंट थे उस समय जो पढ़ा था कि डॉक्टर केंट की बुक में और कि एक इतना वो जो है हर चीज़ को प्रॉपर प्लेस पर चाहता है, अपना नीट एंड क्लीन चाहता है। एक तस्वीर अगर लगी हुई है वो जब तक टेढ़ी है तब तक उसको वो टॉलरेट नहीं होती। इस तरीके से फास्टीडियस फास्टीडियसनेस को हमने समझा था और देखा था, लेकिन क्लिनिक में हमको कोई पेशेंट इस तरीके से मिला नहीं। फास्टीडियसनेस जो है वो जो आर्सेनिक का है उसमें जो है जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जो सबसे ख़ास बात है वो ये है कि आर्सेनिक का पेशेंट जो है हर चीज़ को एक प्रॉपर वे में चाहता है और ये जो प्रॉपर होता है ये उसके अनुसार होना चाहिए, ना कि सामने वाले के अनुसार। मतलब वो जो है वो बंदा उसको जो चीज़ चाहिए होती है वो एक एक एग्जैक्ट उसका फर्मा होता है, एक उसका एग्जैक्ट यूनिट होती है, एक मानक होता है, उसी एग्जैक्ट मानक में उसको चाहिए होता है, उसके इधर उधर वो बर्दाश्त नहीं करता है और इसीलिए वो परेशान रहता है। वो असंतुष्ट व्यक्ति होता है, हमेशा जो है असंतुष्ट होता है और वो उसको कभी भी संतुष्ट नहीं किया जा सकता। ये आर्सेनिक का फास्टीडियसनेस है। फास्टीडियसनेस में दो मेडिसिन डॉक्टर केंट के जो उसमें है, बाकी तो बहुत सारी मेडिसिन अब तो रिपर्टीज में आ गई हैं, उसमें आर्सेनिक है और नक्स वोमिका है, लेकिन दोनों का जो फास्टीडियसनेस है उसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। <clears throat> आर्सेनिक का जो फास्टीडियसनेस है उसके आगे एक और rubric है जो इसको एक्सप्लेन करती है, वो वो rubric है rest can not rest when things are not in proper place. इस rubric में जो है नक्स भूमिका नहीं है, इसमें आर्सेनिक है, एनाकार्डियम है, सल्फर है, सीपिया है और एक दो मेडिसिन हैं, लेकिन यहाँ पे नक्स भूमिका नहीं है। इसका मतलब है rest can not when things are proper place. उसको तब तक रेस्ट नहीं मिलता है जब तक चीज़ें, कोई भी चीज़ है वो प्रॉपर नहीं हो। प्रॉपर, और ये जो प्रॉपर है वो प्रॉपर उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए, उस उस व्यक्ति के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अब हम उस बच्चे से अगर कंपेयर करें तो उस बच्चे को जो है वो चैन नहीं मिल रहा था, वो जो है वो मतलब वो गोदी में है तो उसको ऐसे करके लेती थी, फिर उसके बाद उसको काटता था, वो करता था, मारता था, फिर उसके बाद उसको इधर गोदी में लेती थी, कभी इस कंधे पे लेती थी, कभी उस कंधे पे लेती थी, और फिर कभी नीचे उतरने के लिए बोलता था। जब वो पेन में होता था, जब परेशान होता था तो उसको किसी भी उस पर रेस्ट नहीं मिलता था। राइटर्स ने लिखा है patient goes from one bed to other bed. एक बेड का मतलब होता है जहाँ पे उसको कंफर्ट, कंफर्ट होता है, मतलब जहाँ पे उसको कंफर्ट मिले, जहाँ पर उसको आराम मिले, वो बेड होता है। तो एक बेड से दूसरे बेड जाना मतलब एक कंडीशन से दूसरे कंडीशन जाना, बेड का मतलब हो गया कि जिस कंडीशन में उसको आराम मिले, लेकिन किसी भी कंडीशन में उसको आराम नहीं मिल रहा है, जो उसको होल्ड किए हुए है तो वो उसको वो वो अपनी तरफ से पूरा प्रयास करे कि इसको ऐसे ले लें तो आराम मिल जाए, ऐसे ले लें तो आराम मिल जाए। कभी वो जो है ज़रा सा उसको नोजी आ जाता है तो वो तुरंत उसके पास उसको वो करने के लिए, तो इस तरीके से वो उसको कभी भी कंफर्ट नहीं मिलता है जब तक चीज़ें वो प्रॉपर में नहीं हो जाएं। पेशेंट के ये ये rubric आपको सबसे अच्छा पेशेंट नहीं बताएगा, उसके घर वाले बताएंगे। घर वाले बताते हैं कि सर इसको बीमार होता है ये तो पूरा घर सर पे उठा लेता है, या मतलब जो उसका देखभाल करता है उसको इतना परेशान करता है, इतना परेशान करता है कि वो जो है मतलब वो कहता है कि अगर आप इसको ठीक कर दीजिए नहीं तो मैं बीमार पड़ जाऊंगा। क्यों? मान लीजिए कि पेशेंट लेटा हुआ है, वो कहता है कि हमको तकिया लगा दो। अब वो तकिया आप लेकर के गए तो जैसे आप आपने एक बार उसको तकिया लगाया तो वो तकिया कहेगा ये बहुत ऊंचा तकिया लगा दिया, ये क्या लगा लगा दिया। और वो कहता भी नहीं है, डांटता है, चिल्लाता है, क्योंकि अभी और rubrics जब हम आगे देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो जो उसको जो केयर करने वाला बंदा होता है उसको ये काटता है, उसको ये पूरी तरीके से परेशान कर देता है, तंग कर देता है। मतलब उसको जो है वो फिर आपने तकिया चेंज कर दिया, पतला तकिया लगा दिया, इतना पतला तकिया लगाना था तो इसका मतलब ही क्या था, हटाओ इसको और थोड़ा सा ऊंचा करो। उसके बाद में आपने दो चद्दर और रख दिया, ये क्या है, ये चद्दर है तकिया, मतलब वो उसको जो है आप उसको संतुष्ट नहीं कर सकते अपने काम के द्वारा। तो इस तरीके से जो है ये फास्टीडियसनेस इसका बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये पेशेंट बताएगा, पेशेंट को कहता है कि डॉक्टर साहब हमको इत-, इतनी बेचैनी रहती है, इतनी उलझन रहती है कि मुझको समझ में आता है। लेकिन उससे ज़्यादा इसका अटेंडेंट सब जब आप पूछेंगे तो इसके स्वभाव के बारे में, इसके नेचर के बारे में, तो अटेंडेंस उसको एक्सप्लेन करेगा। तो ये है फास्टीडियसनेस ऑफ आर्सेनिक, जिसका मतलब होता है कि हार्ड टू प्लीज़, उसको आप संतुष्ट नहीं कर सकते हैं। उसको अगर आ, उसको जो है खाना बना है, खाना में आज आज ये जो अब इतना ज़्यादा मसाला डाल दिया, इतना ज़्यादा वो डाल दिया है, हमको तकलीफ़ है, हमको पाइल्स है, तो समझ में नहीं आती है। जब दूसरे दिन उसमें नॉर्मल उसको लौकी की सब्जी रोटी दिया जाएगा तो ये भी कोई खाना होता है, ये कैसे, तो मतलब वो, वो इससे भी नहीं संतुष्ट होता है, उससे भी नहीं संतुष्ट होता है। और जो उसका केयर करता है उसके ऊपर वो हमेशा चिल्लाता रहता है। ये rubric है। इसमें फॉल्ट फाइंडिंग, फॉल्ट फाइंडिंग हमेशा वो दूसरे का दोष निकालने वाला होता है। फिर बाइटिंग टम्बलर his, ये rubric बहुत इंपॉर्टेंट है आर्सेनिक की। बाइटिंग टम्बलर his का, टम्बलर का मतलब होता है गिलास। गिलास क्या करता है कि वो आपको पानी ल-, जब आप पानी जो है आपके मुंह तक लेके जाता है और वहाँ आपकी सर्विस करता है।
जब वो पानी मुँह के आप जो है आपके मुँह तक पानी गिलास लेके गया तो वो उसको काट लेता है। मतलब कि जो उसकी हेल्प कर रहा है, जो उसको चीज़ें ऑफ़र कर रहा है, जो उसकी सेवा कर रहा है, जो उसकी सर्विस कर रहा है, उसको इतना परेशान करता है कि उसको काटता है। मतलब जो जो बंदा होता है, जो उसकी केयर कर रहा होता है, वो कहता है कि लगता है काट खाएँगे, लगता है काट खाएँगे, ये फीलिंग वो शेयर करता है। तो बाइटिंग टम्बलर ईच का मतलब होता है कि जो बंदा उसके केयर में होता है, जो जो उसके सर्विस में होता है, उसको वो जीने नहीं देता है, वो परेशान रहता है और फिर भी वो वो करता रहता है। फिर इसमें जो है एक rubric है moral feeling want of criminal without remorse disposition to become a, मतलब <clears throat> उसमें मॉरल फीलिंग वांट ऑफ का मतलब होता है कि जरा सी भी मोरालिटी नहीं बची रहती है, क्रिमिनल वो वो क्रिमिनल जैसा हो जाता है, क्रिमिनल हो जाता है, क्रिमिनल विदाउट रिमोज और क्रिमिनल हो जाता है और उसको कोई उसका पछतावा भी नहीं होता है। मतलब अगर जैसे आपने देखा होगा कि उस कई बार होता है कि जैसे मदर इन लॉ या बोलते हैं कि अरे बहू है तो करेगी ही, कल मेरा सर दर्द हो रहा था, रात भर मेरा बैठ के सर दबाई है और ज़रा सा इसको वो हो रहा था, तो मतलब रात भर आपका सर दबाई है तो उससे आप बहू से पूछिए, हाँ ज़रा सा झपकी लग जाती है तो, तो चिल्लाने लगती हैं या पैर या, तो इसका मतलब होता है कि वो उसको उसके अंदर ज़रा सी मोरालिटी नहीं बची होती है आर्सेनिक के पेशेंट के अंदर कि जो मेरी सर्विस कर रहा है, जो मेरी सेवा कर रहा है, वो उसको जो है उसको भी कोई नीड होती है, उसको भी सोना है, जागना है, बाथरूम जाना है, टॉयलेट जाना है, लेकिन नहीं, क्लिंगिंग है, क्लिंगिंग ग्रेस्प ग्रेस्प टू, मतलब वो जो है जो बंदा होता है जो उसकी सर्विस में होता है उसको वो क्लिंग किए रहता है, अपने पास से जाने नहीं देता है और इस तरीके से क्लिंग किए रहता है कि उसको ग्रेस्प किए रहता है। ग्रेस्प करने का मतलब उसका जो है ग्रेस्प हम करते हैं कि जो जिस चीज़ को ग्रेस्प करते हैं उसको बिल्कुल कस के पकड़े रहते हैं। इसमें उसको कितना पेन हो रहा है, मतलब ग्रेस्पिंग का मतलब होता है कि जो दूसरा बंदा है उसको आपने उसकी उसके मन से उसके उससे कोई काम नहीं करना है, ग्रेस्प किया हुआ है, वो चाहे जितना छटपटा रहा है लेकिन हम उसको छोड़ नहीं रहे हैं। तो clinging grasping her held want to be held, हमेशा उसको ये चाहिए होता है कि कोई जो है उसको हेल्ड किए रहे, उसको रोके रहे। ये ये जो सारी rubrics हैं ये इसलिए इसके साथ चल रही क्योंकि उसके अंदर जो है फास्टिडियसनेस है, उसको मन में ये है कि चीज़ें सब इम्प्रॉपर वे में है और वो उसके अंदर इतना पावर नहीं है। आपने आर्सेनिक को पढ़ते समय एक शब्द पढ़ा होगा प्रोस्ट्रेशन। आर्सेनिक के अंदर जो है वो बल ख़त्म हो जाता है, बिल्कुल प्रोस्ट्रेटेड होता है वो।
उसके अंदर ताकत ख़त्म हो जाती है। वो ताकत हो, ऐसा नहीं है कि जो है हो हो सकता है कि फिजिकली वो सही में इतना वीक हो गया हो या मेंटली वो इतना वीक होता है। मतलब मेंटली वीकनेस का मतलब उसका जो उसका जो दिमाग है, उसका जो मन है, उसको ये लगता है कि मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। मतलब मुझे अगर पानी चाहिए तो मैं उठ के नहीं लूँगा, मैं मैं उठ के वो किसी से मांगेगा, दूसरे को जगा लेगा। अगर रात में पेशेंट सो रहा है, उसको एक गिलास पानी की ज़रूरत है तो उसका उसका बेटा है, उसकी पत्नी, जो भी उसके देखभाल में रहती है, उसको तुरंत उठाएगा, जाओ पानी लेके आओ, पानी कर लेके आओ। पानी लेके आया वो, उसने दिया पानी, ये इतना ठंडा पानी रात में कौन पीता है, ले आओ गर्म करके ले आओ, गर्म करके ले आया, इतना गर्म पानी कौन पीता है रात में। तो वो उसको इतना परेशान करेगा, इतना, और उसको जो है उसको छोड़ेगा नहीं, उसको उसको ग्रेस्प किया हुआ होता है। तो इस तरीके की जो एक्टिविटी होती है दूसरे के प्रति जो है ये क्राइम नहीं है, लेकिन एक क्राइम जैसा है, और उसको पछतावा भी नहीं होता है। वो कहता है ये नहीं करेगा तो कौन करेगा, अगर जो है अगर मेरी तबीयत ख़राब हुई है तो मेरी बहू नहीं करेगी तो कौन करेगी इसको, उसको करना ही चाहिए, ये उसी के लिए है। तो एक तरीके से ये प्रेजुडाइस नेचर है कि जो परंपरा में हमारे बना हुआ चला हुआ आ रहा है, उस तरीके से ये जो है बहू है तो बहू को करना ही चाहिए। फिर जो है ऑब्जेक्टिव रीजनेबल है, क्योंकि वो कारण दे रही है कि अगर इस अगर ये बेटा नहीं करेगा, ये बहू नहीं करेगी तो कौन करेगा। तो इस तरीके से जो उसका प्रेजेंटेशन होता है, जो उस पेशेंट का जो जो बिहेवियर होता है, वो घर वालों के प्रति बहुत बुरा होता है। और इतना बुरा होता है कि जो घर वाले होते हैं वो तंग आ जाते हैं उससे कि किसी तरीके से ये ये ठीक हो जाए, ये ना बीमार पड़े, बाकी कुछ भी हो जाए। तो ये कुछ rubrics के साथ हम समझने का प्रयास कर रहे हैं आर्सेनिक को। एक रूब्रिक इसमें और है, indifference to welfare of others. Indifference का मतलब होता है कि हम आ, किसी चीज़ के बारे में अवेयर हैं, किसी चीज़ के बारे में हम जानते हैं, किसी चीज़ के बारे में अवेयर हैं, और लेकिन जानबूझकर उस उस तरफ ध्यान नहीं देते हैं। मतलब जैसे अगर हम इंडिफरेंस टू वर्क है तो हमको पता है कि हमको इतना काम करना है करना है, लेकिन चुपचाप पड़े हुए हैं, उधर ध्यान ही नहीं दे रहे हैं, उसके बारे में हमारे दिमाग में आइडिया है। तो दूसरा अगर मान लीजिए कि घर में खाना बना है और दो लोगों को दो लोगों को खाना है, एक आदमी का खाना है या थोड़ा सा खाना कम है, तो जो आर्सेनिक का पेशेंट है वो अपना पूरा खा लेगा, उसको दूसरे पे वो ध्यान नहीं देगा। उसको पता है कि अगले को भी खाना है, उसको भी जो है ज़रूरत है, लेकिन वो वो उससे उसकी तरफ ध्यान ही नहीं देगा, अरे कुछ भी खा लेंगे, कुछ भी कर लेंगे। ऐसे ही जो जो उसका केयर कर रहा होता है उसको उसको भी कोई ज़रूरत है, उसको बाथरूम जाना है, उसको बैठ, उसको और भी काम है, तो उससे मतलब नहीं होता है, वो वहीं बैठा रहे, उसकी केयर करता रहे। क्लिंगिंग में भी आर्सेनिक है, मतलब आर्सेनिक के बच्चे होते हैं, आर्सेनिक के जो लोग होते हैं वो ये चाहते हैं कि वो जो उसका केयर करने वाला है वो उसको छोड़ के ना जाए। मतलब अगर, अगर बच्चा है, उसकी मदर जो है वो जैसे ही बताती है कि आसपास मैं रहती हूँ तो इसको कोई दिक्कत नहीं होती, जैसे ही मैं बाथरूम में जाती हूँ, जैसे मैं ऊपर जाती हूँ तो ये तुरंत चिल्लाना शुरू कर देता है। क्यों शुरू कर देता है? क्योंकि उस, उस बच्चे को ये रहता है कि अगर मुझे कोई प्रॉब्लम हो गई, अभी मुझे कोई तकलीफ हो गई तो कौन आएगा। उसके बाद जैसे ही वो मैं वापस आ जाता हूँ, वो चिल्लाने लगे, मेरे दर्द हो रहा है, मेरा ये हो रहा है, तो वो तुरंत चिल्लाना शुरू कर देगा और जैसे फिर वो वापस आ जाती है फिर वो चुप हो जाता है। एक जो उसका केयर टेकर है उसका आसपास होना चाहिए। तो इस तरीके से ये क्लिंगिंग rubric में है और इस ये है indifference to welfare of others, ठीक है। फिर क्रुएलिटी है, मैलिशियस है, सेल्फिशनेस है, बहुत ज़्यादा मार्क्ड सेल्फिश है। आप इस अभी तक मेरी जितनी भी बातें हुई होंगी उससे आपने समझ, आपको समझ में आ गया होगा कि आर्सेनिक कितना सेल्फिश बंदा है। तो ये जो अभी आ, फिर इरिटेबिलिटी पेन ड्यूरिंग, पेन की बहुत सारी rubric में है ये। जरा सा पेन होता है, पेन के प्रति सेंसिटिव है, जरा सा पेन होता है, पेन को बर्दाश्त नहीं कर पाता है और वो चिल्लाने लगता है। एंजाइटी पेन फ्राम में है, रेस्टलेसनेस पेन फ्राम में है, despair pain from, anger pain from, irritability pain during, sensitive pain to, इस तरीके से आर्सेनिक के बंदे को जरा सा भी पेन बर्दाश्त नहीं कर पाता है। क्यों? क्योंकि वो प्रॉपर वे में रहना चाहता है। जो लाइफ में जितनी भी चीज़ें होती हैं वो प्रॉपर चलती रहे, आर्सेनिक ठीक रहेगा। प्रॉपर से जरा सा इम्प्रॉपर हुआ, आर्सेनिक तुरंत चिल्लाने लगेगा, तुरंत उसको टॉलरेट नहीं कर पाएगा और रेस्टलेसनेस में चला जाएगा। तो ये जो है पेन या सफरिंग जो होती है वो क्या होता है, वो नॉर्मल से एबनॉर्मल कंडीशन होती है। नॉर्मल नहीं, इससे थोड़ा सा जो डेविएटेड कंडीशन होती है ये है। तो उस पेन को आर्सेनिक नहीं टॉलरेट कर पाता है, जरा सा दर्द ये बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, रात में ये बच्चों के तरीके से रोने लगते हैं। तो इस तरीके का वर्जन अगर अटेंडेंट दे रहा है या पेशेंट कहता है अरे डॉक्टर साहब बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है, डॉक्टर साहब बहुत दर्द हो रहा है किसी तरीके से, तो ये होता है ये लेमेंटिंग पेन मतलब। या एक और, एक और तरीके से आर्सेनिक जो अपने पेन को प्रेजेंट करता है कि डॉक्टर साहब बहुत दर्द हो रहा है, मतलब किसी भी तरीके से, तो ये अपने पेन और इरिटेबिलिटी को हाइड करता है, स्माइल करके हाइड करता है। तो ये तमाम सारी rubrics हैं जो इसके पेन के साथ चलती हैं। तो इरिटेबिलिटी पेन ड्यूरिंग में है और जो इसका फास्टीडियसनेस है, फास्टीडियसनेस में आर्सेनिक अपने प्रेजेंटेशन को लेकर के बहुत ही कॉशियस रहता है। उसका सब कुछ जो है वो आ, मतलब जो चीज़ें होती हैं उसकी वो अच्छी दिखनी चाहिए, वो वो उसकी पर्सनालिटी अच्छी देखनी चाहिए। ये आर्सेनिक का बहुत मार्क्ड फीचर है जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। तो अभी हम सबसे पहले उस पेशेंट के बारे में बात कर लेते हैं जो बच्चा था जिसके बारे में हमने बात की थी। वो बच्चा जो है वो अपने सिस्टर को काट रहा था, मार रहा था। वो जब उसके मन का काम नहीं हो रहा था तो उसको पीट देता था। तो ये जो है ये होता है बाइटिंग टम्बलर his. और दूसरा वो क्या था कि वो रेस्टलेस बहुत ज़्यादा था, एक मतलब एक पोजीशन में वो नहीं रह पा रहा था। और इसके साथ में जो है वो ये ये हो गया कि carried desire to be carried, वो नीचे भी नहीं उतर रहा था और गोदी में भी, और उसके साथ वो क्लिंग किया हुआ था। वो बच्ची उसको छोड़ नहीं सकती थी, वो छोड़ करके अगर इधर उधर जाती थी तो वो तुरंत रोने चिल्लाने लगता था। तो इस तरीके से उसको आर्सेनिक दी गई और वो बिल्कुल ठीक हो गया। और कुछ और rubrics हैं आर्सेनिक की, इसके बाद हम देख लेते हैं। इसमें जो है जो इसका पेन वाला अभी हम बात कर रहे थे कि इतना ज़्यादा पेन के प्रति सेंसिटिव होता है कि ये अपने छोटे से पेन को ये ऑर्डील में कन्वर्ट कर लेता है। और फियर ऑर्डील्स ऑफ को हमने जो है जेलसीमियम में अच्छे से डिस्क्राइब किया है। इसके ऊपर मैंने एक और वीडियो बनाया हुआ है, उसको भी आप देख लीजिएगा तो ये आपको क्लियर हो जाएगा। Lamenting pain about complaining pitifully. अभी हम एक दूसरा आपको एक दूसरे केस के साथ जो है बात करेंगे। एक अगले वीडियो में हम आपको और अच्छे से इस मेडिसिन को एक्सप्लेन करेंगे। तो ये रही जर्नी दोस्तों आर्सेनिक की। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, कुछ चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी और इस आशा के साथ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो में एक और केस के साथ आर्सेनिक को फिर से डिस्क्राइब करेंगे तो आपको ये वीडियो और ये मेडिसिन और अच्छे से समझ में आ जाएगी। इसी उम्मीद के साथ कि आप इस वीडियो को आगे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। आपसे अलविदा लेता हूँ। धन्यवाद।